मैं शालनी डॉटर अब जैचन यादो मेरी उम्र बाइस साल है यह मेरा अधार कार्ड मेरी एज प्रूफ है मैं हाईजी वन अब्लिकेट वर्रट 6 की रहने वाली हूँ अपने घर से 29 जून को अपने कॉलेज के एक्जाम का बहाना करके अपने घर से निकली थी लखनाउ के लिए लेकिन मैं अपने दोस मुहमत पैसल जिनको मैं छे साल से जानती हूँ इनके साथ मैं दो जुलाई को आके हमने गाजियाबाद से शादी की मैंने अपनी मर्जी से अपनी राजी खुसी से बिना किसी दवाब बिना किसी पोर्स से मैंने अपना कनवर्जन किया हमने निका किया और निका किया साथ साथ हमने कोर्ट मैरिज भी की और यह हमारा दो तारिको गाजियाबाद से हमने दोनों ने अपने पुछ से कोट मैरिज किया, यह रा सार्टिफिकेट मेरी शादी का पत जैसे ही मेरे घरवालों को पता चलता है तो उन में से मेरे बड़े वाले भाई का जिनका नाम विकास यादो है, फोन आता है और वो मुझसे कहते हैं कि यह जो तुमने कर लिया है, तुम समझ रही हो, कुछ नहीं होगा पर ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें आना पड़ेगा और तुम जो समझ रही होगी, तुम बच जाओगी, तुम्हें कुछ नहीं होगा जो तुमने कर लिया वो हम सब मान जाएंगे तो ऐसा कुछ नहीं है तुम्हें आना पड़ेगा ये सब सुनके मैंने फून काट दिया और इस बीच मेरी मेरे घरवालों से बात होती रही मेरी मम्मी जिनका नाम सत्रुपा यादो है उनसे बात हुई मेरी माज़ी नाम नहा यादो है में बड़े ले भळाः विकास यादो और मेरे म reminds me को अज़ो हम किसी को कुछीं बताएंगे पकुछ नहीं होगा तुम बस आज़ो पर मैं अपनी मर्जी से आयी ति तो मैंने उनसे बुला कि नहीं मैं नहीं आ सकती फिर मेल ने फोन काट दिया फिर उसके बाद मेरे पापा का दो तीन बजे रात में फोन आता है और वो मुझसे बात करते हैं मुझसे और फैसल से भी बात करते हैं मुझसे भी बात ली ती थी बहुत सारी कि तुम क्या करते हो, क्या काम है, तुम्हें ये करने सूचना जी था अच्छा अपने तुम्हें ने तुम । नरखी में जडिए जिने तर खरश के शिपकता दी अधर्पार्च के शिपकता हुथ अधानाख इनकर नगर में मुक्तत में दर्ज कराए गया है परवार जनों का आरोप है कि शालनी आदब नाम की लटकी को कुछ रिखते की दोरा अपरेंट कर जा गया है किसी संदर में सालनी एक वीडियो का रहा दुआ है जिसमें लटकी के दोरा अपने आपको सालनी आदब पहा जा रहा है और इस वीडियो के आधार पर उसमें धर्म परवतन की भी बात दे ही है तो इस वीडियो के हम चांज कराते हैं इसकी पूष्टी करते हैं और इसके आधार पर बिथे कारवाई की जाएगी जाना किद्वे निगर छेतर में आधार नमर 425 वट्टी वीज आईपीसी 364,370,120,511 के तहत बादनी सतरूपाय आदब ते द्वारा एक मुकत्मा दर्ज कराए गया था इस संबन्ध में उनकी पुत्री के द्वारा कल एक वीडियो वैरल किया गया है जिसमें अपने आपको पुत्री होना कहा गया है और अपने पतीक्षा शादी करना कहा गया है जिसमें पती का नाम मुहबद फैजल बताया है इस तताकति वीडियो को की जांच की जा रही है तथा थाना किर्विनेगर के द्वारा अपने दाकों ब्रामदी करने के लिए बिने बिने स्थानों पर द्विष्णी जा रही है